Hi guys, welcome to technical study zone. दोस्तों, navy tradesman का जो general awareness का सीरीज़ हम लोग को चल रहा था उसका एक फिर से नया पार्ट लेके आ गया हूँ। दोस्तों, लास्ट जो पार्ट में हम लोग पढ़े थे रिसर्च सेंटर्स ऑफ इंडिया, यानी कि इंडिया का जितना भी रिसर्च सेंटर्स है वो कहाँ स्थित है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ है, इसके ऊपर हम लोग पढ़े थे। तो इसका टॉपिक जो है पूरा कंप्लीट नहीं हुआ था, लास्ट जितना तक पढ़े थे उसके बाद हम लोग आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आज का पहला क्वेश्चन जो है हमारा इंडिया रेयर अर्थ लिमिटेड, ये कहाँ पे स्थित है? अलुवा केरला में। उसके बाद यूरेनियम कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, ये कहाँ पे स्थित है? जादूगोड़ा, जो कि झारखंड में है, ठीक है। उसके बाद जो है बार्क, यानी कि Bhabha atomic and research centre, ये कहाँ पे स्थित है? ट्रॉम्बे, मुंबई में। उसके बाद Saha institute of nuclear physics, recently एक रिक्रूटमेंट आया Saha institute of nuclear physics, ये कहाँ पे स्थित है? कोलकाता में, ठीक है। फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी, ये कहाँ पे स्थित है? अहमदाबाद में, ठीक है। उसके बाद न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स यानी कि N F C, N F C कहाँ पे स्थित है? हैदराबाद में, ठीक है। उसके बाद India cancer research centre, India cancer research centre कहाँ पे स्थित है? मुंबई में। उसके बाद जो है स्कूल ऑफ ट्रॉपिकल मेडिसिन, ये कहाँ पे स्थित है? कोलकाता में। उसके बाद navy के बारे में कुछ हम लोग इंपॉर्टेंट चीज़ जान लेते हैं, जैसे Indian naval academy, Indian naval academy कहाँ स्थित है? एजिमला केरला में, ठीक है। उसके बाद I N S Dunagiri, यह कहाँ पे है? कोची टू केरला में है, ठीक है। उसके बाद शिप राइट स्कूल, ये कहाँ पे है? विशाखापत्तनम में, ठीक है, जो कि आंध्र प्रदेश में है। उसके बाद naval institute of aeronautical technology, ये कहाँ पे स्थित है? कोची केरला में। तो दोस्तों एक बात आप लोगों को बता दूं, क्योंकि एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो कुछ भी क्वेश्चन अगर आपका navy इंस्टीट्यूट या तो navy कॉलेज के बारे में पूछा जाए, अगर आपको याद नहीं है या तो आपसे इस क्वेश्चन में से कॉमन नहीं है, तो आप क्या कीजिएगा, वहाँ पे आपका कोची या तो केरला ऑप्शन में रहेगा, ठीक है। तो ज़्यादातर जो navy का जितना भी डिपार्टमेंट है वो ज़्यादातर कोची और केरला में है, ठीक है। तो आप अपना अंदाजी से आप जो है कोची या केरला को आप आंसर दे सकते हैं अगर आपको पता नहीं है, क्योंकि एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो, ठीक है। उसके बाद क्या है, I N S Chilka, I N S Chilka कहाँ पे है? उड़ीसा में, ठीक है। उसके बाद है naval war college, naval war college कहाँ पे है? गोवा में, ठीक है। उसके बाद famous music musical instruments and their exponents, ठीक है। इसमें से भी क्वेश्चन बहुत सारा एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये जो चीज़ है ये आपको जितना navy में इंपॉर्टेंट है उतना ही आईजीएम मुंबई जो एग्ज़ाम देने वाले हैं जितना कैंडिडेट्स उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो देख सकते हैं जितना इंपॉर्टेंट है उतना चीज़ ही आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड करा हो, ठीक है। कोई भी एक्स्ट्रा यहाँ पे नहीं है, ठीक है। तो देख सकते हैं पहला हमारा है सितार, यानी कि सितार जो है हमारा किसके साथ रिलेटेड है, जो पर्सन है, जैसे सितार हमारा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है और पर्सन्स जो है पंडित रविशंकर, ठीक है। सितार का जो फेमस है वो है पंडित रविशंकर, ठीक है। उसके बाद तबला, तबला जो है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, ये किसके साथ रिलेटेड है, जाकिर हुसैन, ठीक है। उसके बाद फ्लूट्स, फ्लूट जो है पन्नालाल घोष के साथ रिलेटेड है। सरोद, सरोद जो है उस्ताद अमजद अली खान के साथ रिलेटेड है, ठीक है। उसके बाद आ जाता है states and their folk dances, ठीक है। States and their folk dances, इसमें से भी बहुत सारा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, navy में भी आपका इंपॉर्टेंट है। जैसे झारखंड, झारखंड में कौन सा है, छऊ, छऊ नाच जो होता है ये डांस होता है, तो छऊ डांस कहाँ पे होता है, झारखंड में, ठीक है। आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में क्या है, कुचिपुड़ी। उसके बाद गोवा, गोवा में क्या है, मंडी। उसके बाद आसाम, आसाम का फेमस डांस क्या है, बिहू, ठीक है। केरला, केरला का क्या डांस है, कथकली। मणिपुरी का मणिपुर का क्या डांस है फेमस डांस, मणिपुरी। नागालैंड का फेमस डांस क्या है, चोंग, ठीक है। जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही चीज़ आपको प्रोवाइड करा गया। गुजरात, गुजरात में आपका जो फेमस डांस है वो है गरबा और डांडिया रास, ठीक है। उसके बाद पंजाब में है आपका भांगड़ा, राजस्थान में है घूमर और जम्मू कश्मीर में है रौफ, ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है। तमिलनाडु में आपका भरतनाट्यम और कोलाट्टम, ठीक है। उत्तर प्रदेश में है रासलीला और हरियाणा में है झूमर, ठीक है। जितना इंपॉर्टेंट है इतना ही आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि अभी आपके पास टाइम नहीं है, टाइम बहुत कम है, इसलिए जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद जो है famous nicknames of eminent person, ठीक है। तो जितना भी हमारा पर्सन है इंडिया का, उसका जो निकनेम्स है वो दिया गया है और उसका ओरिजिनल नेम क्या है वो भी दिया गया है। जैसे फादर ऑफ नेशंस, तो फादर ऑफ नेशंस के नाम से हम किसको जानते हैं, महात्मा गांधी जी को, ठीक है। महात्मा गांधी जी को हम लोग बापू या तो फादर ऑफ नेशंस नाम से जानते हैं। उसके बाद फ्रंटियर गांधी, फ्रंटियर गांधी जो किसके नाम से जाना जाता है, खान अब्दुल गफ्फर खान के नाम से, ठीक है। उसके बाद स्ट्रॉन्ग मैन और आयरन मैन हम लोग किसको बोलते हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल को, ठीक है। उसके बाद शेर ई कश्मीर, शेर ई कश्मीर के नाम से कौन जाने जाते हैं, शेख अब्दुल्ला, ठीक है। Napoleon of India, Napoleon of India कौन है, समुद्र गुप्ता, ठीक है, जो कि हमारा हिस्ट्री का है। उसके बाद जो है Shakespeare of India, Shakespeare of India कौन है, महाकवि कालिदास, ठीक है, ये भी हिस्ट्री से रिलेटेड है। मैचियावेली ऑफ इंडिया ये कौन था, चाणक्य, ठीक है। बंगाल केसरी, बंगाल केसरी कौन है, आशुतोष मुखर्जी, ठीक है। पंजाब केसरी हम लोग जानते हैं जिसके नाम से, वो है लाला लाजपत राय, ठीक है। उसके बाद Nightingale of India, Nightingale of India जिसके नाम में जाना जाता है वो है Sarojini Naidu. Lady with the lamp, lady with the lamp कौन है, Florence Nightingale. Grand old man of India, grand old man of India ये कौन है, दादा भाई नौरोजी, ठीक है।
उसके बाद आ जाते हैं awards and honours. Awards and honours के जो क्वेश्चन है इसके ऊपर भी बहुत सारा क्वेश्चन आता है, जैसे नोबेल प्राइज़। तो नोबेल प्राइज़ किस चीज़ में दिया जाता है? Peace, literature, medicine, physics, chemistry, ठीक है। तो peace, literature, medicine, physics, chemistry, ये जो नोबेल प्राइज़ स्टार्ट हुआ था कब से, यानी कि 1901 से, 1901 साल से जो है फर्स्ट नोबेल प्राइज़ देना स्टार्ट हुआ था, ठीक है। और इकोनॉमिक्स जो है 1969 यानी कि उन्नीस सौ उनहत्तर साल से इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज़ देना स्टार्ट हुआ था, ठीक है। उसके बाद पुलित्जर प्राइज, पुलित्जर प्राइज जो है ये जर्नलिज्म से रिलेटेड है और फर्स्ट पुलित्जर प्राइज जो दिया गया था वो 1917 में, 1917 में। उसके बाद Oscar award, Oscar award film से रिलेटेड है, ये उन्नीस सौ उनतीस साल से दिया जा रहा है। उसके बाद Kalinga award, Kalinga award science से रिलेटेड है, ये 1952 से स्टार्ट हुआ था फर्स्ट अवार्ड, ठीक है। उसके बाद भारत रत्न अवार्ड, ये art, literature, science and public service में दिया जाता है, ठीक है। ये स्टार्ट हुआ था आपका 1954 में, ठीक है। उसके बाद the Man Booker Prize, the Man Booker Prize किसके साथ रिलेटेड है? लिटरेचर के साथ रिलेटेड है और ये 1969 से दिया जा रहा है, ठीक है। ग्रैमी अवार्ड, ग्रैमी अवार्ड जो है म्यूजिक से रिलेटेड है, ये 1958 से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। उसके बाद दादा साहेब फाल्के अवार्ड, दादा साहेब फाल्के अवार्ड जो है फर्स्ट दिया हुआ था 1969 में और ये थे फिल्म से रिलेटेड, ठीक है। उसके बाद ज्ञानपीठ अवार्ड, ज्ञानपीठ अवार्ड जो है लिटरेचर, लिटरेचर से रिलेटेड है, ये 1965 से स्टार्ट हुआ था। द्रोणाचार्य अवार्ड ये स्पोर्ट्स कोचिंग से रिलेटेड है और ये स्टार्ट हुआ था 1985 से, ठीक है। अर्जुन अवार्ड ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड है और ये स्टार्ट हुआ था 1961 से। धन्वंतरी अवार्ड ये मेडिकल साइंस से रिलेटेड है, ये फर्स्ट दिया गया था 1971 से, ठीक है। उसके बाद national and Padma awards, national and Padma award से भी कुछ क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे हमारा Republic Day award, Republic Day में हमारा जो है कुछ कुछ अवार्ड्स दिया जाता है। क्या क्या अवार्ड दिया जाता है? भारत रत्न अवार्ड्स, पद्म विभूषण अवार्ड्स और पद्मश्री अवार्ड्स, ये तीनों अवार्ड्स हमारा रिपब्लिक डे में दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद परमवीर चक्र, परमवीर चक्र अवार्ड है highest gallantry, gallantry award in the field of naval air army, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं परमवीर इंपॉर्टेंट है। परमवीर चक्र कहाँ किस से रिलेटेड है? नवल एयर और आर्मी से रिलेटेड है। और हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड यानी कि हाईएस्ट जो वीर होता है, हाईएस्ट वीरत्व अवार्ड जो होता है वो होता है परमवीर चक्र, ठीक है। गैलेंट्री मतलब वीर, ठीक है। उसके बाद महावीर चक्र, महावीर चक्र जो होता है यहाँ पे देख सकते हैं second highest, second highest gallantry award होता है महावीर चक्र। और वीर चक्र जो होता है थर्ड हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड हो जाता है वीर चक्र, ठीक है। ये तीनों चीज़ आपको याद रखना है। उसके बाद काप्स एंड ट्रॉफीज, इससे रिलेटेड भी बहुत सारा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। जो जो इंपॉर्टेंट है उतना ही चीज़ आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा गया है। जैसे हॉकी, हॉकी में हॉकी से रिलेटेड कौन कौन सी कप है, ठीक है। जैसे हॉकी खेल के साथ आपका है पहला है Aga Khan cup, Dhyanchand trophy, Nehru trophy, ये जो है आपका हॉकी रिलेटेड कप है, ठीक है, यानी कि हॉकी खेल में दिया जाने वाले कप। उसके बाद फुटबॉल, फुटबॉल में आपका Durand cup, Santosh trophy, Subroto Mukherjee cup, ये किससे रिलेटेड है? फुटबॉल से रिलेटेड। तो ऐसे क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा कि संतोष ट्रॉफी रिलेटेड किस खेल से रिलेटेड है, जैसे फुटबॉल से, ठीक है। उसके बाद क्रिकेट, क्रिकेट से रिलेटेड कप क्या है? C K Naidu trophy, Duleep trophy, Jawaharlal Nehru cup, Ranji trophy और जो है शारजा कप, ठीक है। उसके बाद आ जाता है बैडमिंटन, बैडमिंटन में आपका थॉमस कप, बास्केटबॉल में है आपका नेहरू कप और रग्बी फुटबॉल में कलकत्ता कप। तो ये दोनों चीज़ आपको याद रखना है। क्रिकेट में जो है यहाँ पे देख सकते हैं क्रिकेट में है जवाहरलाल नेहरू कप और बास्केटबॉल में है ओनली नेहरू कप। ये दोनों चीज़ आपको याद रखना है, ये एग्ज़ाम में पूछा जाता है, ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है national games and sports. National games and sports यानी कि आ, कौन सी देश का नेशनल गेम्स क्या है, जैसे यूएसए यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, इसका जो है नेशनल गेम है बेसबॉल, ठीक है। इंडिया का नेशनल गेम है हॉकी, पाकिस्तान का नेशनल गेम है हॉकी, इंग्लैंड का नेशनल गेम है क्रिकेट। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया का नेशनल गेम है क्रिकेट, फ्रांस का नेशनल गेम है फुटबॉल, नेपाल का नेशनल गेम है वॉलीबॉल, ठीक है। उसके बाद आ जाता है श्रीलंका, श्रीलंका का नेशनल गेम है वॉलीबॉल, बांग्लादेश का नेशनल गेम है कबड्डी, भूटान का नेशनल गेम है आर्चरी, ठीक है। उसके बाद number of players in sports यानी कि कौन सी स्पोर्ट्स में कितना प्लेयर रहता है, इससे भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। ये जितना भी चीज़ आप लोगों को करा रहा हूँ वो एकदम बेसिक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो हर एक एग्ज़ाम के लिए आपको इम्पॉर्टेंट है, तो ये चीज़ आप याद रख लेना, ठीक है। बेसबॉल, बेसबॉल में कितना प्लेयर होता है? नौ प्लेयर होता है। रग्बी फुटबॉल, रग्बी फुटबॉल में कितना प्लेयर होता है? पंद्रह प्लेयर होता है। पोलो, पोलो में कितना प्लेयर होता है? चार। तो पोलो यहाँ पे देख सकते हैं पी ओ एल ओ, चार वर्ड है, यानी कि चार प्लेयर यहाँ पे रहता है, ठीक है।
उसके बाद वाटर पोलो, वाटर पोलो में सात प्लेयर रहता है। खो खो, खो खो में नौ प्लेयर रहता है। और ये चीज़ तो हम लोग जानते हैं, क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल ये सब में कितना प्लेयर रहता है, इलेवन प्लेयर रहता है। वॉलीबॉल, वॉलीबॉल में कितना प्लेयर रहता है, सिक्स प्लेयर रहता है। बास्केटबॉल, बास्केटबॉल में कितना प्लेयर रहता है, पाँच प्लेयर, ठीक है। कबड्डी में कितना प्लेयर रहता है, सात प्लेयर। नेटबॉल में कितना प्लेयर रहता है, सात प्लेयर, ठीक है। उसके बाद आ जाता है स्पोर्ट्स रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है, जैसे कोर्ट और फील्ड एसोसिएटेड विथ स्पोर्ट्स, यानी कि कुछ कुछ स्पोर्ट्स है जिसमें कुछ कुछ फील्ड का नाम दिया जाता है एग्जाम में, तो उसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है। जैसे आपको दिया जाएगा arena, arena related to which sports, ऐसे एग्जाम में दिया जाएगा। तो arena related to horse riding sports, यानी कि हॉर्स राइडिंग स्पोर्ट्स में एरिना रहता है, ठीक है। उसके बाद जो है फील्ड, फील्ड किससे रिलेटेड है, polo, football, hockey. Polo, football, hockey में फील्ड रहता है, ठीक है। उसके बाद रिंग, रिंग किससे रिलेटेड है, स्केटिंग एंड बॉक्सिंग। तो स्केटिंग एंड बॉक्सिंग में जो होता है हम लोग जो रहता है वो होता है रिंग, ठीक है। उसके बाद कोर्स, गोल्फ, गोल्फ जो होता है, गोल्फ जो हमारा गेम होता है उसमें जो रहता है वो रहता है कोर्स, ठीक है, कोर्स रिलेटेड टू गोल्फ। उसके बाद pool, pool related to swimming, ठीक है। उसके बाद board, board related to table tennis, table tennis में बोर्ड रहता है, ठीक है। उसके बाद diamond, diamond related to baseball, ठीक है, बेसबॉल जो गेम होता है उसमें डायमंड रहता है, ठीक है। ये था आज का इम्पोर्टेंट चीज़। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और, और भी ऐसा वीडियो पाने के लिए आप चैनल के साथ जुड़े रहिए और खूब जल्दी आप लोगों को सभी जो है टोटल चीज़ यहाँ पे प्रोवाइड करा दूंगा। वीडियो पे लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप लोगों को धन्यवाद और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।